हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का वेलकम है Unacademy live railway exam YouTube channel पर और मैं मोहित कुमार कश्यप आपका इस चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमेशा अपने आप को, खुद को कैसे मोटिवेटेड आप रख सकते हैं, कैसे अपना सेल्फ Motivation आप बनाकर रख सकते हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना। यहां पर मैं पांच पॉइंट्स पर बात करूंगा खुद को मोटिवेट करने के लिए। वीडियो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मैं यहां केवल rrb ntpc की बात नहीं कर रहा, केवल group d की बात नहीं कर रहा, केवल एसएससी सीजीएल या सीएचएसएल की एग्जाम की बात नहीं कर रहा, मैं हर एक एग्जाम की बात कर रहा हूं, क्योंकि एक स्टूडेंट है, ठीक है, स्टूडेंट जीवन में हमें बहुत ज्यादा Motivation की जरूरत होती है। तो ऐसे में आ, Motivation होना बहुत ज्यादा जरूरी है और इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। वीडियो को बिल्कुल टिल एंड तक देखना। स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से करना और शेयर जरूर से करना। स्टूडेंट लाइफ में Motivation की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, हर किसी स्टूडेंट को Motivation की ज़रूरत होती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम अपने Motivation को बरकरार नहीं रख पाते। हर इंसान के साथ ये प्रॉब्लम है, केवल आप इस प्रॉब्लम से नहीं, आ, केवल आप इस प्रॉब्लम में नहीं है, हर एक स्टूडेंट के साथ ये प्रॉब्लम हो सकती है। खुद हमारे साथ ये प्रॉब्लम रही है जब हम स्टूडेंट लाइफ में रहते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आपको हमेशा कैसे मोटिवेटेड रहना है, तो उसके लिए मैं पांच बातें यहां पर मैं बताऊंगा, एक एक बात को आप ध्यान से समझें। सबसे पहले बात करते हैं यहां पर आपके डिजायर की। जी हां, डिजायर आपका मजबूत होना चाहिए, आपकी इच्छा शक्ति मजबूत होनी चाहिए। आपको अपनी लाइफ में करना क्या है स्टूडेंट, आपने मान लीजिए आप स्टूडेंट लाइफ में हैं तो आपका एक गोल होगा, आपने सोचा है कि मुझे ntpc के एग्जाम क्लियर करना है, मुझे सीए की पोस्ट लेनी है, मुझे टीए की पोस्ट लेनी है, या मुझे एएसएम की पोस्ट यहां पर हासिल करनी है। तो अपना एक डिजायर आपने जरूर से सेट किया होगा और उस डिजायर को लेकर आप यहां पर काम कर भी रहे होंगे, ठीक है। तो यहां पर थोड़ा सा ये क्लियरिटी होनी चाहिए कि मुझे अपनी लाइफ में हासिल क्या करना है, मुझे क्या पाना है, ठीक है। जब तक आपकी डिजायर यहां पर क्लियर नहीं होगी, आप उसके लिए बेहतर तरीके से आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो हमारा पहला पॉइंट यही है कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एक बड़ा डिजायर बनाकर चलें, एक अच्छा शक्ति को अपने अंदर से बहुत ज्यादा मजबूत बनाकर आगे आगे बढ़ते रहें। सेकंड पॉइंट पर यहां पर बात करता हूं फोकस की। कोई भी आप काम कर रहे हैं उस पर आपका फुल्ली फोकस होना चाहिए। डिजायर से ही रिलेटेड चीज है, ठीक है। अगर आपने एएसएम बनना है तो एएसएम बनने के लिए आपको कौन सा एग्जाम बीट करना पड़ेगा, आपको rrb ntpc exam बीट करना होगा। rrb ntpc exam में क्या-क्या होता है, सीबीटी फर्स्ट एग्जाम होगा, सीबीटी टू एग्जाम होगा, देन इसका साइको टेस्ट होगा और फिर मेडिकल टेस्ट होगा। तो वन बाय वन एक एक स्टेप जब आप, आप आगे बढ़ेंगे तब जाकर आपको कहीं जाकर वो आपको एएसएम की पोस्ट मिलने वाली है। तो यहां पर आपको फुल्ली फोकस रहना है कि आपका सीबीटी फर्स्ट का जो एग्जाम है उस एग्जाम में क्या-क्या चीजें बच्चों आनी है। उसमें मैथमेटिक्स पूछा जाएगा, उसमें रीजनिंग पूछी जाएगी, उसमें जीके जीएस के क्वेश्चंस आएंगे, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, तो वो आपका पूरे आपका, आपको उसका पूरा पैटर्न पता होना चाहिए, किस तरह से आपको आगे बढ़ना है, किस तरह से तैयारी करना है, वो सारी चीजें आपको फुल्ली फोकस होकर तैयारी करनी पड़ेगी, है ना। कुछ बच्चों के दिमाग में ये रहता है कि नहीं मुझे तो बस ऐसे, ntpc का एग्जाम क्लियर करना है, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है कि मुझे कौन सी पोस्ट लेनी है। लेकिन यहां पर मैं बात बच्चों उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिनका फुल्ली, फुल्ली फोकस होगा कि मुझे नहीं सर मुझे तो सीए ही पोस्ट चाहिए, मुझे तो कॉमर्शियल अप्रेंटिस की ही पोस्ट चाहिए, या मुझे ट्रैफिक, ट्रैफिक अप्रेंटिस की पोस्ट चाहिए, या मुझे गुड्स गार्ड्स ही बनना है, या मुझे rrb ntpc, ntpc के तहत एएसएम की पोस्ट लेनी है। तो बिल्कुल, तो बच्चों आपका यहां पर फुल्ली फोकस होना चाहिए कि आपको क्या पाना है और आपको उस पाने के लिए क्या-क्या करना है। करने से बात आती है तीसरा पॉइंट, वर्क। आपका अपने वर्क पर फुल्ली तरह से, आ, फोकस होगा और आप फुल्ली उस पर काम कर पाएंगे, तभी चीजों को हासिल कर पाएंगे। देखिए Motivation बच्चों हमें मिलने से क्या होता है, जब हम पूरी तरह से मोटिवेट होते हैं तो मोटिवेट होने से क्या होता है, हमारे अंदर कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। लेकिन कॉन्फिडेंस मेन किस चीज से आएगा? कॉन्फिडेंस मेन जो आता है वो आता है बच्चों वर्क करने से। जब तक आप किसी काम को करेंगे ही नहीं आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, और जब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा आपको Motivation नहीं मिल पाएगा, ठीक है। मैं यहां पर सेल्फ Motivation की बात कर रहा हूं। सेल्फ मोटिवेटेड आपने काफी सारे बंदे देखे होंगे जिन्हें किसी Motivation की जरूरत नहीं होती है, वो खुद से इतना मोटिवेटेड होते हैं, उन्हें खुद से पता है कि मुझे सुबह 4 बजे उठना मेरे लिए कितना जरूरी है, या मुझे रात को 11 बजे पढ़, तक पढ़ना है, या 12 बजे तक पढ़ना है, या मुझे दिन में 10 घंटे पढ़ना है, वो मेरे लिए कितना जरूरी है। तो वो होते हैं बच्चों सेल्फ मोटिवेटेड बंदे। तो वो सेल्फ मोटिवेटेड बंदे, आ, बनने के लिए आपको करना क्या है, आपको अपने वर्क पर मेन फोकस करना है। आपने करना क्या है, आपके एग्जाम में क्या-क्या चीजें आती हैं, आपको उसके हिसाब से एक टाइम टेबल सेट कर लेना है। जो भी आप टाइम पढ़ने का बनाते हैं, 6 घंटे, 8 घंटे, 10 घंटे, ठीक है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहां पर मैं घ-, कोई घंटे की बात नहीं करूंगा कि आप 2 घंटे पढ़िए दिन में, या पर यहां पर 10 घंटे पढ़िए या 15 घंटे पढ़िए, वो आपके ऊपर है कि आप चीजों को 2 घंटे में कर सकते हैं, आपको करने में 10 घंटे लगते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर मैं मेन बात कर रहा हूं कि वर्क, अगर आप वर्क बेहतर तरीके से कर रहे हैं, डेली अपने रूटीन में काम कर रहे हैं, डेली अपनी स्टडी पर पूरी तरह से फोकस कर रहे हैं, जो भी आपका एग्जाम का syllabus है उस syllabus के अकॉर्डिंग अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो यहां पर आपका कॉन्फिडेंस बनेगा और कॉन्फिडेंस बनने के साथ-साथ आपको अपने आप से सेल्फ Motivation बनेगा। तो ये हमारा तीसरा पॉइंट है कि आपका वर्क बहुत बेहतर तरीके से चलना चाहिए, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहां पर हमें बुरी चीजों से बच के रहना। बुरी चीजें क्या हैं?
भाई एग्जाम का टाइम है, काफी सारे आ, लोग आपको परेशान करने वाले होंगे। सबसे मेन चीज मैं बताता हूं कि शादियों का दौर है, शादियों का दौर है, शादियों में जाते हैं, ठीक है, कोई ना कोई ऐसा रिलेटिव मिल जाता है, टोक देता है, पूछता है भाई आ, क्या हो रहा है तेरा, किस चीज़ की तैयारी कर रहा है। तैयारी अगर पता है उसे कि क्या हुआ भाई तेरा, इतने साल से तैयारी करते हो गया, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है, या कोई रिलेटिव ऐसा मिल जाएगा। तो कुछ लोग होते हैं ना टोंट मारने वाले बीच में, वो हमेशा हर किसी के साथ है, वो आप स्पेशल नहीं हो कि आपके साथ ऐसा हो रहा, वो सभी के साथ होता है, ठीक है। कुछ लोगों को अपनी थाली से ज्यादा दूसरे की थाली में झांकने की ज्यादा आदत होती है, तो बिल्कुल इस टाइप के बंदे आपको हमेशा मिलेंगे, हर शादी में मिलेंगे, हर समारोह में मिलेंगे, आपके गली मोहल्ले में मिलेंगे, आपके गाँव में मिलेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल मेरा कहने का मतलब बुरी चीजों से यही है कि आपको अगर ऐसे बंदे मिलते हैं तो उनकी बातों को एक कान से सुनिए, दूसरे कानों से इग्नोर कर दीजिए। वो लोग हमेशा आपको डिमोटिवेट करने का काम करेंगे, ठीक है। और ऐसी स्थिति में जब एग्जाम, अ, थोड़ा सा और डिले हो रहा है, जैसे कि हम देख भी रहे हैं लगातार एग्जाम की डेट डिले होती जा रही है, तो इन इस तरह के लोगों की जब हम बात सुनते हैं तो ऐसी स्थिति में Motivation जो है पूरी तरह से खत्म हो जाता है। तो बिल्कुल यहां पर मैं स्टूडेंट कहना चाहूंगा, चाहे वो आपका दोस्त है, चाहे आपका कोई रिलेटिव है, चाहे अड़ोस का है, चाहे पड़ोस का है, चाहे आपके मोहल्ले का, चाहे कोई आपके गांव का है, उनसे थोड़ा सा बचकर रहिए। आपका मेन फोकस आपकी स्टडी पर रहना चाहिए, इस तरह की इधर उधर की बातों पर आपका ध्यान नहीं रहना चाहिए। आगे बात करते हैं पांचवें पॉइंट पर, यहां पर हम बात करेंगे अपडेट की। जी हां, आप जब भी किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको उस एग्जाम के पैटर्न से पूरी तरह से फैमिलियर होना पड़ेगा, ठीक है। मतलब आपको पूरी तरह से अपडेट रहना पड़ेगा कि उसमें क्या फेरबदल। मान लीजिए आरआरबी है, आरआरबी 2013 में एग्जाम हुआ ntpc का, आरआरबी ने 2016 में एग्जाम में एग्जाम लिया, तो अब 2013 से 2016 में जब एग्जाम हुआ तो उसमें क्या परिवर्तन देखा गया, उस चीज से आपको अपडेट रहना पड़ेगा। अब 2016 से 2017, 18, 19, 2020 आ गया, ठीक है, चार साल बाद अब एग्जाम होगा, तो इन चार सालों में आरआरबी क्या बदलाव कर सकती है वो आपको कैसे पता लगेगा। ntpc का तो एग्जाम हुआ नहीं है बच्चों, तो उसमें क्या करना है आपको, आपको 2018-19 में जो पेपर हुए हैं, जैसे कि एएलपी का एग्जाम हुआ, group d का एग्जाम हुआ, आरपीएफ का एग्जाम हुआ और आरआरबी जेई का एग्जाम हुआ, तो यहां से काफी हद तक आपको हेल्प मिलेगी एग्जाम की टेंडेंसी को समझने की कि आरआरबी जो पेपर कंडक्ट कराता है उसमें किस तरह से फेरबदल कर सकता है, क्वेश्चन पैटर्न कैसा है, ठीक है। पेपर पैटर्न तो चलो ठीक है, वो क्लियर है, नोटिफिकेशन में आ गया, लेकिन क्वेश्चन को पूछने का उसका जो तरीका है वो तरीका क्या है, उससे आपको अपडेट रहना पड़ेगा। वो अपडेट रहने के लिए आपको क्या करना है कि पिछले दो तीन सालों में जितने भी पेपर्स हुए हैं उन सारे पेपर्स पर ध्यान दीजिए। जीके जीएस में किस तरह के सवाल पूछे गए, मैथ्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए, रीजनिंग में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए, तो वो सब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और उन पर काम करना है, अपने आप को पूरी तरह से अपडेट रखकर चलना है। ठीक है, समझ में आ रही है ना बातें? तो स्टूडेंट ये पांच मेन पॉइंट थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। इन पांच पॉइंट्स पर अगर आप डेफिनेटली काम करते हैं, इन पांच पॉइंट्स को अगर आप अपने जहन में रखकर काम करते हैं, तो डेफिनेटली आपका जो Motivation होगा वो सातवें आसमान पर होगा। आप धरती पर होंगे लेकिन आपका Motivation सातवें आसमान पर होगा। डेफिनेटली इस बात को हंड्रेड परसेंट मैं श्योर गारंटी के साथ कह सकता हूं। क्लियर स्टूडेंट? तो आज की इस वीडियो में यही Motivation मुझे देना था। और जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, काफ़ी समय से मुझसे पढ़ रहे हैं, तीन साल से मैं ऑनलाइन एजुकेशन से जुड़ा हुआ हूं और मेरा करीब करीब ग्यारह से बारह साल का एक्सपीरियंस हो गया, ऑफलाइन इंस्टीट्यूट से जुड़ा हुआ हूं, मैं खुद का इंस्टीट्यूट भी चलाता हूं। तो जो बच्चे मेरे साथ मेरे कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं, इन the last मैं बता देता हूं, मैं unacademy पर पढ़ाता हूं प्लस कोर्स में, तो आप मेरे प्लस कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं। जहां नीचे आप पट्टी देख रहे होंगे, यहां पर मेरा रेफरल कोड दिया हुआ है बच्चों, M O H I T Mohit Y T ten. इस रेफरल कोड के साथ अगर बच्चों आप Subscription लेते हैं तो वहां पर आपको डेफिनेटली टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और अपनी प्रिपरेशन को आप बेहतर तरीके से कर पाएंगे। यहां पर मैं वही चीज लेकर चल रहा हूं जो चीज मैं आपको अभी इस वीडियो में बता रहा था। जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का हमारे जीवन में क्या महत्व है, जब हम प्रिपरेशन कर रहे हैं जिस एग्जाम की, तो उस एग्जाम में उसका क्या महत्व है, तो वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैं यहां पर कराकर चल रहा हूं। साथ ही एग्जाम की टेंडेंसी इस बार दो हज़ार उन्नीस तो खत्म, दो हज़ार बीस अब आ गया, तो दो हज़ार बीस में ntpc में किस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं आरआरबी के द्वारा, वो सब मैं यहां पर अपनी क्लासेस के अंदर बताकर चलता हूं कि अगर क्वेश्चन चेंज होता है वो चेंज किस तरह से रहेगा, वो सब मैं इन क्लासेस के अंदर बताकर चलता हूं। तो बिल्कुल आप जुड़ सकते हैं मेरी क्लासेस के साथ। ये जो मेरा रेफरल कोड है M O H I T Mohit Y T ten के साथ आप Subscription लेकर मेरे साथ जुड़िए। तो I hope कि स्टूडेंट आपको मेरी आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। अगर बहुत ज्यादा पसंद आई है तो बहुत ज्यादा तरीके से इसको जल्दी से लाइक कर दीजिए। लाइक केवल एक बार कर सकते हैं, लेकिन शेयर इसको बार बार कर सकते हैं, तो बिल्कुल बार बार कीजिए। सभी बच्चों तक मेरा यह मैसेज पहुंचाइए ताकि वो भी मोटिवेट रहे और मोटिवेट रहे और अपनी प्रिपरेशन को बेहतर तरीके से कर पाए। तो चलिए स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।